Hello and welcome to KZ Lyceum. आज हम लोग BHIC 101 के यूनिट 10 को पढ़ने जा रहे हैं। यूनिट 9 तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है और यूनिट 10 में हम लोग Emergence of Iron को पढ़ने जा रहे हैं। यूनिट 9 तक का लेक्चर आपको कहाँ पे मिल जाएगा, तो आप मेरे चैनल को विजिट करें, प्लेलिस्ट में BHIC 101 का प्लेलिस्ट मिलेगा और उसमें यूनिट 9 तक का लेक्चर आपको मिल जाएगा। आज हम लोग उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और यूनिट 10 को पढ़ते हैं। इस 10 का क्या है टॉपिक, तो इसमें है, आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि Emergence of Iron, आयरन के इमरजेंस को हम लोग आज पढ़ेंगे। कैसे आयरन आया और आयरन के आने से एक नया सोसाइटी का उद्भव हुआ, ये सब चीज़ को हम लोग पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या-क्या पढ़ना है। तो इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें, देख लेते हैं कि आज हम लोगों को पढ़ना क्या है। हम लोगों को आज प्री IronAge कल्चर पढ़ना है, मतलब IronAge से पहले का कल्चर पढ़ना है। फिर हम लोगों को Emergence of Iron पढ़ना है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आयरन कहाँ मिला, कितना मिला, उसके आने से क्या-क्या हमें एक्स्ट्रा देखने को मिली है, वो सारे चीज़ों को हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। साउथ इंडिया में IronAge कैसा था वो देखेंगे, और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मेगालिथ क्या था हम लोग इसे भी जानेंगे। Two most important pottery tradition को पढ़ने जा रहे हैं जो कि PGW और NBPW है। हर जगह मिलेगा आपको ये PGW, NBPW। अगर आप HISTORY के स्टूडेंट हैं तो इसे आप लोग जाने ही जाने, यहाँ तो आता ही है। बाकी अगर आप कंपटीशन की तैयारी आगे कहीं करेंगे, PGW, NBPW आपको वहाँ देखने को मिल जाएगा। सेकेंड अर्बनाइजेशन क्या था उसे हम लोग जानेंगे। जान रहे हैं कि आयरन के आने के बाद सेकेंड अर्बनाइजेशन की शुरुआत हुई, इसे हम लोग जानेंगे। फर्स्ट क्या था? फर्स्ट को हम लोगों ने पढ़ा है जब हम हड़प्पा पढ़ रहे थे, फर्स्ट अर्बनाइजेशन वहाँ था। अब हम लोग सेकेंड अर्बनाइजेशन की तरफ आ चुके हैं, हम लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं और हम लोग देखेंगे कि इसमें क्या-क्या है। आगे बढ़ते हैं, उससे पहले अगर आपको मेरे इस लेक्चर को, अगर मेरा ये लेक्चर आपको अच्छा लगता है, इसमें अगर आप लोग देखें तो मैंने पीपीटी फॉर्म में यहाँ पे आज से आप लोगों के लिए शुरू किया ताकि एक विजुअलाइजेशन अच्छा बन सके। मैं एक रिसर्च करके अच्छा अच्छा इमेज ला करके यहाँ इस पीपीटी में मैंने यहाँ डाला है ताकि आप लोग उसे देख करके समझ सके कि उस वक्त क्या चल रहा था। अगर अच्छा लग रहा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करिए ताकि मेरा भी चैनल ग्रो करे। ग्रो ग्रो करता है तो फिर नया कंटेंट डालने में अच्छा लगता है। तो आगे कोशिश रहेगी कि वीकली वाइज मैं लेक्चर लेकर के आऊँ, ठीक है, वो आता रहेगा। चलिए शुरू करते हैं।
बात है इमरजेंस ऑफ आयरन। जब आयरन का इमरजेंस हुआ तो अर्बन सेंटर का इमरजेंस हमें देखने को मिलता है। कैसे? आयरन आया तो अच्छे अच्छे टूल्स आए, उसी में एग्रीकल्चरल टूल्स आया, एग्रीकल्चर का बहुत ज़्यादा फैलाव हुआ, ढेर सारी खेती हुई तो सरप्लस हुआ, सरप्लस हुआ तो एक ही जगह ढेर सारे लोग आकर के बस गए, तो एक कम्युनिटी का निर्माण हुआ, एक कम्युनिटी बना, और कम्युनिटी बना तो फिर उसके लिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर बनेगा जो ये सब पे कंट्रोल कर सके, ये सबको संभाल सके। तो उस तरीके से राजा ये सब आना शुरू हो गया, राज्य बनना शुरू हो गया, राजकाज शुरू हो गया, जो आगे हम लोग अब पढ़ते रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें आयरन के आने के बाद से ही तो हुए हैं। तो हम लोग अब इसे आगे पढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर देख लें तो हम लोग अब देखने जा रहे हैं प्री IronAge कल्चर को देखने जा रहे हैं। प्री IronAge कल्चर में वो कल्चर आएगा जो आयरन से पहले कल्चर था। देखेंगे, एक आइडिया लेंगे कि IronAge के आने से पहले कौन सा कल्चर था, उसका एडवांसमेंट लेवल क्या था और वो क्या इम्पैक्ट डाला IronAge के आने में। ये सारे चीज़ को हम लोग देखेंगे। IronAge कल्चर में चालकोलिथिक कल्चर को हम आज पढ़ने जा रहे हैं, जो कि IronAge कल्चर से पहले आया था। चालकोलिथिक को जब आप देखें तो यहाँ चालको एक टर्म है, चालको यानी कि कॉपर, और एक है लिथिक, लिथिक यानी कि स्टोन। तो यहाँ पे हमें कॉपर टूल्स और स्टोन टूल्स दोनों दिख गए। आप कहेंगे टूल्स क्यों? क्योंकि उस वक्त टेक्नोलॉजी में टूल्स ही आता था। फिर पॉटरी आने लगा, जो इस एज में हम लोग पढ़ेंगे। पॉटरी कब आता है? जब सरप्लस आता है, जब एग्रीकल्चर होती है, अनाज एक्स्ट्रा होता है, तो अनाज को रखने के लिए कोई पॉटरी चाहिए, कोई सिलोस चाहिए, तो वो सब चीज़ एग्रीकल्चर के डेवलप होने के बाद ही आता है। तो इसलिए जब पहले हम पढ़ रहे हैं, जब हम चालकोलिथिक में देख रहे हैं, तो वहाँ हम लोग टूल्स को देखेंगे, वहाँ हम लोग कॉपर के टूल्स को, वहाँ हम लोग स्टोन के टूल्स को देखेंगे। लेकिन क्योंकि चालकोलिथिक कल्चर एडवांस हो चुका था, वहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा होना शुरू हो चुका था, ये बात हम लोग हड़प्पा के बाद का कर रहे हैं। हड़प्पा का जब डिक्लाइन हो गया, फिर से जो एक नया सोसाइटी की जीरो लेवल से शुरुआत हुई, वो सब हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। इसलिए बोल रहे हैं जब चालकोलिथिक कल्चर में पॉटरी का निर्माण हुआ, क्योंकि यहाँ फिर एग्रीकल्चर जो है बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिला है, और इससे हम तय कर पाएंगे कि हाँ IronAge के लिए एक रोड मैप बन चुका था। ठीक है, <coughs> सॉरी, चालकोलिथिक कल्चर जो कि कहीं ना कहीं वो ये 3500 BCE से चल रहा है, मतलब चालकोलिथिक कल्चर के साइड बाय साइड हड़प्पा चला गया।
और ये हज़ार बीसीई तक आकर के खत्म होता है। यानी मैच्योर चालकोलिथिक कल्चर की अगर हम बात करें, मैच्योर फेज चार चालकोलिथिक कल्चर का, तो ये आपको हड़प्पा का जब विलय हो गई, हड़प्पा जब डिक्लाइन हो गया, उसके बाद से चालकोलिथिक का उद्भव हमें और देखने को मिला है। तो कह सकते हैं कि ये 1700 बीसीई से लेकर के और 1000 बीसीई तक जो है ये चालकोलिथिक कल्चर मैच्योर फेज में था। उसके बाद ये क्या हो गया, धीरे धीरे समाप्त होने लगा। कहीं कहीं किसी किसी सोर्स से हमें पता चलता है कि ये 700 बीसीई तक चला था। तो ये तो टाइमलाइन हो गया, HISTORY का टाइमलाइन है ये, मतलब एक ही टाइमलाइन तो नहीं होता है, ये आगे पीछे होता है। अब सीधी बात है ना, अगर चालकोलिथिक कल्चर चल रहा है, चालकोलिथिक चल रहा है, तो एक ही बार तो खत्म नहीं हो जाएगा। अब ये धीरे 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 खत्म होगा, तो इसलिए हज़ार से सात सौ तक कहता है कि ये खत्म हो चुका था। चालकोलिथिक कल्चर में कॉपर टूल्स मिलते हैं, ठीक है, आगे देखेंगे किस तरह का कॉपर टूल्स था, हम लोग सब कुछ देखेंगे। चालकोलिथिक कल्चर जो है वो रूरल कल्चर था, अर्बन कल्चर नहीं था। चालकोलिथिक कल्चर अर्बन कल्चर नहीं था, वो क्या था, रूरल कल्चर था, लेकिन एडवांस्ड रूरल कल्चर था। खेती बहुत अच्छी होती थी, हमें यहाँ पॉटरी देखने को मिलता है, हमें यहाँ अच्छे अच्छे टूल्स देखने को मिलते हैं, हमें और भी यहाँ ऑब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं, हमें यहाँ चाक देखने को मिलता है जिसपे जिसपे वो पॉटरी बनाई जाती है, वो सब हमें इस वक्त देखने को मिल जाता है। तो चालकोलिथिक कल्चर को हम लोग पॉटरी ट्रेडिशन को पॉटरी ट्रेडिशन के माध्यम से भी डिस्टिंगाइज करते हैं कि किस जगह कैसा कल्चर था और वो साइट्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट सोसाइटी वहाँ की रही थी, क्या क्या इकोनॉमी वहाँ का चल रहा था, ये सब चीज़ पॉट, क्योंकि चालकोलिथिक कल्चर में अलग अलग पॉटरी आए। मैंने आपसे कहा था PGW, BRW, ये सारे पॉटरी हैं और ये पॉटरी कल्चर ही बन गया। इतना ज़्यादा ये पॉटरी इतिहासकार को सही लगा, इस पॉटरी का बनावट इतना अच्छा लगा, और जहाँ जहाँ ये पॉटरी मिला वहाँ का इकोनॉमी सोसाइटी इतिहासकार को ऐसा लगा कि पूरे के पूरे एरिया को पॉटरी के नाम पे रख दिया गया, जिसको कि हम लोग PGW painted grey ware culture कहेंगे, black and red ware culture कहेंगे। ओसीपी कल्चर आ चुका था, ओक्रे कलर्ड पॉटरी, ये कल्चर। तो पॉटरी के नाम पे कल्चर को बना दिया गया। अब आप समझ सकते हैं कि पॉटरी कितने फाइन क्वालिटी की होगी और चालकोलिथिक एरिया में, चालकोलिथिक एरा में पॉटरी की क्या आ, क्या कहें इंपॉर्टेंस होगा, ठीक है। चालकोलिथिक कल्चर में हमें ये देखने को मिलता है कि life of Neolithic period continued. हम लोगों ने नियोलिथिक पीरियड क्या है, पैलियोलिथिक क्या है, हर एक चीज़ पढ़ लिया है। तो नियोलिथिक पीरियड का जो भी एविडेंस था वो सारे एविडेंस हमें चालकोलिथिक पीरियड में भी देखने को मिलते हैं।
सेटलमेंट की बढ़ा, इंक्रीजमेंट हुई, इंक्रीमेंट हो गया, सेटलमेंट जो है वो बढ़ा। अब हमने आपसे कहा था जैसे ही कोई सोसाइटी बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में अगर सेटल होगी, खेती करेगी, सरप्लस अनाज होगा तो सेटलमेंट बढ़ेगा। सेटलमेंट अगर पॉपुलेशन ज़्यादा होगा तो अलग-अलग सेटलमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली। डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉटरी दिखा। ये पॉटरी जो है वो फास्ट व्हील पे बना हुआ था, वो जो आजकल हम लोग हम लोग देखते हैं ये चाक पे बनाया जाता है पॉटरी को, इसे घुमा दिया जाता है और इस पर फिर पॉटरी बना दिया जाता है। तो ये इस पे बना हुआ पॉटरी था और बहुत ही फाइन क्वालिटी का क्ले था जिससे ये पॉटरी बना हुआ था। कुछ चालकोलिथिक कल्चर हैं इंडिया में, आप ये वेस्ट इंडिया में आप देख सकते हैं, इस जगह पे ये सारा कल्चर फैला। क्या क्या कल्चर था? बानस कल्चर राजस्थान में छब्बीस सौ बीसी से उन्नीस सौ बीसी, कयाथा कल्चर मध्य प्रदेश में चौबीस सौ बीसी से दो हज़ार बीसी, मालवा कल्चर ये वेस्टर्न मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएगा सत्रह सौ बीसी से चौदह सौ बीसी, चौरवे कल्चर महाराष्ट्र में चौदह सौ बीसी से सात सौ बीसी, प्रभास कल्चर सौराष्ट्र वाले एरिया में या इस रीजन में, यहाँ ये इस रीजन में आपको मिल जाएगा, वो आपको अठारह सौ बीसी से बारह सौ बीसी, सवालदा कल्चर आपको तापी वैली में मिल जाएगा। तो ये सारे एरिया में चालकोलिथिक का इंपॉर्टेंट साइट हमें देखने को मिला है, ठीक है। चालकोलिथिक कल्चर में हमने देखा रीजनल वेरिएशन था, अलग अलग जगह पे लोग बसे हुए थे, अलग अलग जगह पे खेती हो रही थी, लेकिन मटेरियल कल्चर जो है, मटेरियल ट्रेड जो है वो यूनिफॉर्म था, पॉटरी यूनिफॉर्म था, टूल्स यूनिफॉर्म था, ये सब चीज़ यूनिफॉर्म थे वहाँ के। तो ये चालकोलिथिक कल्चर था। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, फिर से भूलना नहीं है, हम लोग प्री IronAge कल्चर पढ़ रहे हैं, IronAge के आने से पहले का कल्चर पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोग चालकोलिथिक कल्चर पढ़ रहे हैं, इतना ध्यान में रखिएगा। चालकोलिथिक कल्चर में हंटिंग फार्मिंग होती थी, एनिमल का डोमेस्टिकेशन होता था। माइक्रोलिथ हमें ढेर सारे मिले, माइक्रो यानी छोटा, लिथ मतलब पत्थर, पत्थर के छोटे छोटे टूल्स हमें देखने को मिले हैं। एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट देखने को मिले हैं, खेती में इस्तेमाल किए जाने वाले औजार हमें देखने को मिले हैं। थैचेड हट, ये आप देख सकते हैं, इस तरीके का हट हमें देखने को मिला है, ठीक है, इस तरीके का हट देखने को मिला है, झोपड़ी। बैरियल प्रैक्टिसेस हम देखते हैं, मतलब सबसे ज़्यादा चालकोलिथिक कल्चर में अगर पॉटरी के अलावा और कोई चीज़ है जो चालकोलिथिक कल्चर को इंटरेस्टिंग बनाता है ना, तो वो ये ब्यूरियल, जिसको बैरियल प्रैक्टिस कहेंगे, बैरियल प्रैक्टिसेस है। मतलब एक से एक तरीके से बैरियल किया गया। जैसे हम लोग आगे मेगालिथ में पढ़ेंगे कि किस तरीके से मेगालिथ और कुछ नहीं, बैरियल प्रैक्टिसेस का जो है अलग अलग रूप वहाँ हम लोग पढ़ेंगे। तो बैरियल प्रैक्टिस चालकोलिथिक कल्चर में बहुत ही सिग्निफिकेंट सिचुएशन पैदा करता है, जिसे हम लोग आगे पढ़ेंगे। मड ब्रिक का यूज किया जा रहा था, याद रखेंगे बैकेट ब्रिक नहीं था, मड ब्रिक था। बैकेट ब्रिक हम कहाँ देख चुके थे? बैकेट ब्रिक हम लोग हड़प्पा में देख चुके थे, क्योंकि वो डिक्लाइन हो गया, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि मड ब्रिक का यूज किया जा रहा है, ठीक है।
उसके बाद रैंक्ड सोसाइटी, स्ट्रेटिफाइड सोसाइटी। अभी हमने आपसे कहा था कि अगर सरप्लस होगा, पॉपुलेशन बढ़ेगी, एक जगह लोग इकट्ठा होंगे, एक ग्रुप बनेगा, तो वहाँ पे कंट्रोल करने के लिए फिर एक वर्ण का निर्माण हो जाएगा। वर्ण हम लोग फिर आगे पढ़ेंगे जब IronAge जब मैच्योर फेज में पहुंचा था तो किस तरीके से क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र ये सब निकल कर आया था। तो ये सब चीज़ तो बाद में आया ही, लेकिन वो सब हमें चालकोलिथिक कल्चर में भी देखने को मिलता है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि हम आगे IronAge को तो पढ़ेंगे, लेकिन प्री IronAge कल्चर में जो हम लोग चालकोलिथिक कल्चर को पढ़ रहे हैं, चालकोलिथिक कल्चर में हम लोग देख वही रहे हैं जो आगे हम लोग मैच्योर फेज में दिखाई पड़ेगा, उसकी शुरुआत चालकोलिथिक पीरियड में हुई थी। चालकोलिथिक नॉन अर्बन नेचर का कल्चर था, ये तो हम जान ही चुके हैं। चालकोलिथिक कल्चर में और क्या था सिग्निफिकेंट कि ये अर्ली फार्मिंग कम्युनिटी जो है उभर कर बना। जब हम बात हड़प्पा को अगर छोड़ दें, मतलब हड़प्पा के बाद जो सबसे पहला एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हमें देखने को मिला वो हमें चालकोलिथिक कल्चर में ही देखने को मिला। ठीक है, sophisticated advance society chalcolithic culture में हमें दिख रहा था। पॉटरी बहुत अच्छी दिख रही थी, अलग अलग तरीके के क्रॉप्स जो हैं वो कल्टीवेट किए जा रहे थे। Fine crop to copper tools हमें देखने को मिल रहा था, कॉपर का टूल्स हमें देखने को मिल रहा था। ये सब चीज़ जो है चालकोलिथिक कल्चर में अभी हमने देखा। तो चालकोलिथिक कल्चर में हम लोगों ने क्या देखा? तो चालकोलिथिक कल्चर में हम लोगों ने देखा रूरल सोसाइटी। रूरल सोसाइटी वो भी sophisticated rural society, ranking system था, ठीक है, ये सारी चीज़ें चल रही थी। अलग अलग टूल्स हमने देखे, हमने देखे किस तरीके का पॉटरी ट्रेडिशन था, आगे देखेंगे, लेकिन ये कह सकते हैं कि पॉटरी जो है वो वेल अलग अलग तरीके का बनाया जा रहा था। तो हर एक चीज़ यहाँ एक उस तरीके का दिख रहा है जो कि एक नए सोसाइटी को बनाने में मदद करेगी, जो आयरन के बाद आने से किक मिल जाता है और वो तुरंत ग्रो करना शुरू हो जाता है। ठीक है, अब हम लोग जब कॉपर कल्चर पढ़ रहे हैं तो कॉपर कल्चर में हम लोग कॉपर होर्ड पढ़ रहे हैं। कॉपर होर्ड क्या है? मतलब किसी अलग अलग जगह पे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कॉपर का टूल मिला, उसी को हम लोगों ने कॉपर होर्ड कहा। वहां पे आपको इस तरीके के एरो शेप के औजार मिले, हथियार हैं एक्चुअली, ये स्पीयर हेडेड है। इस तरीके का एंथ्रोपोमॉर्फ्स मिले जो कि इंसान के आकृति का एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये मिला। इस तरीके का एक तलवार मिला नोकीला टाइप का। तो ये सब चीज़ उस कॉपर होर्ड का हिस्सा है जो कि मान लीजिए कि किसी एक जगह की खुदाई खुदाई की गई और खुदाई में ढेर सारे कॉपर ऑब्जेक्ट निकले, उसी को कॉपर होर्ड कहा गया। ठीक है, इतना आप समझ लीजिए।
कॉपर होर्ड एक्सीडेंटल फाइंडिंग है, मतलब ये ऐसा नहीं कि कॉपर होर्ड ढूँढने के लिए निकले थे, ये खुदाई हो रही थी मानिए किसी और चीज़ की और मिल गया कॉपर का होर्ड, इसलिए इसे हम लोग एक्सीडेंटल फाइंड बोलते हैं। किसका किसका एक्सीडेंटल फाइंड है? तो ये कॉपर ऑब्जेक्ट का है, ढेर सारे कॉपर ऑब्जेक्ट हमें मिले हैं। अब बात आती है कहाँ पे मिले हैं, तो गंगा वैली में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है कॉपर के होर्ड्स। यहाँ आपको सॉल्डर्ड केल्ट, एंटीना स्वॉर्ड, ये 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 एंटीना स्वॉर्ड है, है ना, इस इस तरीके का स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एंटीना स्वॉर्ड कहते हैं। स्पीयर हेड हम लोग देखे, रिंग देखे, ये सारे चीज़ों को हम यहाँ देखें। कॉपर होर्ड में और देखें तो ये सारे ऑब्जेक्ट जो था ये हंटिंग के लिए, फिशिंग के लिए, जंगल को साफ करने के लिए, ये सब चीज़ के लिए यूज किया जा रहा था। लेकिन एक बात, जब जब <clears throat> आर्कियोलॉजिस्ट इसे देखते हैं तो उसे लगता है कि ये सारे ऑब्जेक्ट इतने भारी थे, तो इसका मतलब ये है कि डे टू डे एक्टिविटी में इसका यूज नहीं किया जा रहा होगा, ये बहुत भारी था। ऐसा इतिहासकार मानते हैं, ऐसा आर्कियोलॉजिस्ट मानते हैं। हो सकता है वो लोग इसे डे टू डे एक्टिविटी में यूज कर लेते हो, हो सकता है बहुत स्ट्रांग लोग होंगे उस वक्त के, जो कि उस वक्त मीट मांस मछली मतलब एक क्लीन एटमॉस्फेयर में जीने वाले आदमी थे, हो सकता है इसे वो उठा करके, मतलब ताकतवर तो होते ही होंगे। लेकिन अभी के हिसाब से देखा जाता है अगर जो हैवीनेस आजकल आजकल जो बत, आजकल के रिसर्च में जो देखा गया होगा कि उस वक्त के लोग कितने भारी औजार को उठा सकते थे, उसके हिसाब से ये सारे औजार औजार जो हैं वो भारी भारी दिखे। इसलिए कहा गया कि डे टू डे यूज के लिए तो यूज नहीं किया जा रहा होगा, <coughs> ये हंटिंग के लिए, फिशिंग के लिए, ये सब चीज़ में यूज किया जाता होगा ओकेजन वाइज, मतलब साथ में गए, एक ग्रुप गया जो हथियार लेकर के गया और वो अपना काम किया, इस तरीके का। ये सब तो ठीक है, लेकिन कॉपर टेक्नोलॉजी तो हमें देखने को मिलती है कि कॉपर टेक्नोलॉजी कितना डेवलप किया कि अलग अलग हथियार औजार हमें देखने को मिला है, और वो भी बहुत ही फाइन क्वालिटी का बनाया हुआ औजार था। तो टेक्नोलॉजी तो बहुत ऊपर जा चुकी थी कॉपर चालकोलिथिक पीरियड में आते आते। तो जब चालकोलिथिक पीरियड में इतना अच्छा टेक्नोलॉजी जाएगा फिर तो आयरन आने वाला है, टेक्नोलॉजी और भी ग्रो करेगा। इसलिए इस बुक में आयरन को पढ़ने से पहले प्री आयरन कल्चर को पढ़ने के लिए दिया गया है। कॉपर एज को लेकर के कुछ कंफ्यूजन है। क्या कंफ्यूजन है? कुछ बोलते हैं कि ये कॉपर कल्चर को बसाने वाला व्यक्ति और कोई नहीं, हड़प्पा जब खत्म हुआ तो वहाँ से जो लोग बाहर निकले, कुछ कुछ जो बच गए होंगे, वो जाकर के ये सारे एरिया में कॉपर कल्चर को बसाए। कुछ इतिहासकार बोलते हैं ऐसा नहीं, ये तो वैदिक पीपल थे, वैदिक लोग जो आए थे वो इसको बताए। वैदिक लोग हम लोगों ने पढ़ा, ऋग वैदिक पीरियड में हम लोगों ने वैदिक लोगों को पढ़ा था।
तो ये सारा चीज़ जो है डिबेट है, जो डिबेट है उस पर हम लोग उतना ध्यान नहीं देते हैं। चलिए अब बात करते हैं, ये आप फोटो देखिए, ये आयरन का है, जहाँ पे यहाँ पे आयरन को पिघलाया जा रहा है, यहाँ औजार बनाया जा रहा है। यही बस इतना ही नहीं होता, हम लोग जानते हैं कि आयरन ओर कहाँ से आता है, तो आयरन, आयरन कहाँ से आता है, तो आयरन जो है आयरन ओर से आता है। आयरन ओर से फिर आयरन बनाना, आयरन बना के उसका औजार बनाना, यानी आप समझ सकते हैं कि टेक्नोलॉजी कितना ऊपर जा चुका था और लोगों के अंदर साइंटिफिक टेम्परामेंट कितनी ऊपर जा चुकी थी, लोग का सोचने की क्षमता कितनी बढ़ चुकी थी कि अब ये लोग आयरन ओर से आयरन एक्सट्रैक्ट करने लगे और आयरन टेक्नोलॉजी का यूज करना शुरू कर दिए। फिर तो सोसाइटी आगे बढ़ी। तो ये सब हमारे वो पूर्वज हैं जहाँ जिन लोगों, ये सब तो साइंटिस्ट से भी ऊपर के लोग हुए ना, क्योंकि इन्हीं लोगों ने तो शुरुआत की आयरन की, तो आज हम लोग आयरन का यूज कर रहे हैं, है ना। तो ये सब टेक्नोलॉजी उस वक्त आ चुकी थी। आयरन मेटलर्जी जो कि मोर कॉम्प्लेक्स था कॉपर मेटलर्जी से, मतलब आयरन बनाना, आयरन का औजार बनाना कॉपर के औजार बनाने से ज़्यादा डिफिकल्ट था। तो कुछ स्कॉलर्स बोलते हैं इतना डिफिकल्ट था तो हो सकता है ये मोनोसेंट्रिक थ्योरी देते हैं कि किसी एक जगह बनता होगा ये सब चीज़ और वहाँ से फिर दूसरे जगह जाती होगी। कुछ इतिहासकार का ये मानना है, लेकिन कुछ इतिहासकार मानते हैं ऐसा नहीं था, अलग-अलग जगह पे जो है ये आयरन का इंडस्ट्री बन पा और वो सब अपना अपना काम अच्छे तरीके से कर रहे थे। ठीक है, तो ये सब डिबेट यहाँ भी चलता है। अब हम बात करते हैं कि आयरन कहाँ ज़्यादा था, आयरन का साइट हमें कहाँ मिला, ये सब चीज़ हम देखते हैं। वैसे तो ये आयरन कब से शुरू हुआ, सबसे पहला शुरुआत, वो बहुत ही डिबेटेबल इशू है, लेकिन आयरन का नॉलेज जो है ये तो था, इतना तो बात जान गए। अब वो कब था, वो 2500 बीसी में था या 500 बीसी में आ, तक आते आते था, ये तो बात अलग डिबेट की है, लेकिन आयरन का नॉलेज तो था। कुछ सोर्स हैं, जैसे आप कौटिल्य का अर्थशास्त्र देखें तो यहाँ पे आयरन स्मिथ की बात कही गई है। जब हम लोग आगे पढ़ेंगे किस तरीके से मौर्य, मौर्य साम्राज्य के पास इतना ज़्यादा आयरन का माइंस था, वो बहुत तेज़ी से ग्रो कर पाया इस वजह से। कोयला था मौर्य साम्राज्य के पास, क्योंकि ये सब गंगा वैली में था, गंगा वैली में सब कुछ मिल जा रहा था, आयरन मिल जा रहा था और वहाँ पे कोयला मिल जा रहा था <coughs> तो आयरन का टूल तो बन ही जाएगा। हाथी वहाँ ढेर सारा मिल रहा था। हम लोग आगे पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चैप्टर हैं इसमें। अगर आप लोग हमसे जुड़े हुए हैं, जुड़े रहें, क्योंकि हम लोग फिर इसे कंटिन्यू करते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों तक पहुँचे, व्यूज़ बढ़ेगा तो फिर मुझे भी वीडियो बनाने में अच्छा लगेगा। ठीक है, समझिए इन सारी बातों को।
ठीक है, तो आयरन स्मिथ का काम हम लोग कौटिल्य अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं। कौटिल्य का अर्थशास्त्र कब आया था? 250 बीसी के आसपास आया था, और उस वक्त हम लोग हम लोग जो है आयरन स्मिथ के बारे में पढ़ते हैं। लेकिन बात यही नहीं रुकती, बात तो ये है कि आहार चालकोलिथिक पीरियड है जो कि 2500 बीसी से 2000 बीसी का था, और उस वक्त हमें ढेर सारे क्लियर एविडेंस मिलते हैं आयरन आर्टिफैक्ट के। इसीलिए टाइटल है एंटिक्विटी ऑफ आयरन, लोहे की प्राचीनता। भाई कितना पुराना है ये आयरन, ये जानने के लिए ये टॉपिक है, क्योंकि अर्थशास्त्र में आयरन की बात कही गई जबकि आयरन मिल रहा है। अर्थशास्त्र कब आया था? 250 बीसी में। आयरन का एविडेंस कब मिल रहा है? तो 2500 बीसी में मिल रहा है, पच्चीस सौ, two thousand five hundred BC में मिल रहा है। तो कहाँ 2500 बीसी, कहाँ फिर 600 बीसी, यहाँ से यहाँ तक आयरन इस एज में 600 बीसी में बहुत फला फूला, तो 2500 बीसी में भी तो आयरन का एविडेंस हमें देखने को मिला। ये सब डिबेटेबल इशू हैं, इसीलिए कहा गया है ये हाईली डिबेटेबल इशू है। पीजीडब्ल्यू जब हम आगे पढ़ेंगे, जो चालकोलिथिक कल्चर का एक इंपॉर्टेंट अंग था, 1000 से 600 बीसी का, उस वक्त तो भी आयरन हमें देखने को मिला, अभी तो हम लोगों ने इसे पढ़ा ही गंगा वैली में। तो ये सारे डिबेटेबल इशू हैं। अब हम बात करते हैं कि कहाँ कहाँ आयरन हमें प्रचुर मात्रा में मिला, कहाँ कहाँ मिला। राजा नल का किला ऊपर में देखिए, नीचे मल्हार में खुदाई की गई। ये सब वो जगह है जहाँ ढेर सारा आयरन हमें देखने को मिला है। आयरन के ऑब्जेक्ट्स, आयरन के टूल्स, ये सारे जगह पे हमें देखने को मिले हैं। राजा नल का टीला तो फेमस है ही, उससे भी फेमस मल्हार जो एरिया है चंदौली उत्तर प्रदेश का, ये और इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ एविडेंस ऑफ आयरन हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, और वो भी हेमेटाइट, एकदम बहुत ही अच्छे क्वालिटी का जो आयरन ओर होता है वो हमें यहाँ देखने को मिलता है। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि फोर कल्चरल हमें देखने को मिला प्री आयरन का, जहाँ पे जहाँ की N B P W, Shunga Kushan period, ये सब टाइम में हमें आयरन भरपूर मात्रा में देखने को मिला है। मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ वो फोर कल्चर क्या था, जहाँ पे हमें ये अच्छे से मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, ये जो मल्हार जो कि नॉर्थ सेंट्रल इंडिया में चंदौली वाले, चंदौली डिस्ट्रिक्ट यूपी में पाया जाता है, यहाँ पे हमें प्री IronAge के, प्री आयरन पीरियड के आयरन मिलते हैं, IronAge के आयरन मिलते हैं। प्री आयरन यानी कि चालकोलिथिक पीरियड के आयरन, आयरन के टूल्स मिलते हैं, फिर IronAge के टूल्स मिलते हैं, फिर एन बी पी डब्ल्यू आगे हम लोग देखेंगे जब ये 500-400 बीसी के बीसी का बात है, उस वक्त का आयरन मिलता है। शुंग कुषाण जो कि एडवांस्ड, अब तो किंगशिप मतलब बहुत ही बेहतरीन तरीके से राजाओं का शासन था, उस टाइम का आयरन मिलता है। इसलिए मल्हार कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि क्योंकि यहाँ पे हम चार कल्चर देख लिए, pre iron culture, iron culture, NBPW, Shunga Kushan period, वो सब समय का टूल्स हमें इस मल्हार रीजन से मिल चुका है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम लोग बात करते हैं, <clears throat> क्यों वही एंटिक्विटी ऑफ आयरन ही देख रहे हैं, चलिए और देख लेते हैं। आयरन मेटालर्जी मेटालर्जी जो था, जहाँ पे आयरन के टूल्स बनाए जाते थे, वो इंडिपेंडेंटली जो है डेवलप हुए, ये तो हम लोगों ने देखा ही। Developed parallel to copper smelting, copper का स्मेल्टिंग और आयरन का स्मेल्टिंग दोनों एक साथ चल रहा था, ये भी इतिहासकार द्वारा कहा जाता है। Several cultures associated with iron age, iron age से ढेर सारे कल्चर हमें एसोसिएटेड मिलते हैं, जैसे black and red ware culture, PGW, NBPW, ये सब IronAge से रिलेटेड कल्चर है। Black and red ware culture, PGW, NBPW, ये सब जो कल्चर हैं, इसको हम ऐसे देखते हैं, BRW, PGW, NBPW, ये तीन पॉटरी कल्चर IronAge के हैं, और कुछ पॉटरी कल्चर हम लोग आगे पढ़ेंगे वो चालकोलिथिक एज के भी हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। <clears throat> अब चालकोलिथिक वाला पॉटरी कल्चर इसमें है या नहीं, चलिए देखते हैं। ब्लैक एंड रेड वेयर को पढ़ते हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो कि आयरन टेक्नोलॉजी के साथ आया। ये पूरे भारत में मिलता है। जब भी आपसे पूछे कि ऐसा कौन सा पॉटरी कल्चर है जो पूरे भारत में मिलता है, तो वो black and red ware culture है जो पूरे भारत में मिलता है। ब्लैक एंड रेड कल्चर था, यानी अंदर में जो है वो ब्लैक कलर का हमें इसमें कलर देखने को मिलता है। इन्वर्टेड फायरिंग टेक्निक का यूज किया जा रहा था। ये एक टेक्निक होता है कि आग जला करके एक बंद रूम में फायर पे इसको उल्टा करके रखा जाता है और फिर ये इसे पकाया जाता है एक फेवरेबल टेम्परेचर पे। तो इन्वर्टेड फायरिंग टेक्निक यहाँ हमें देखने को मिलता है, जिसके वजह से ब्लैक कलर जो है इसके अंदर हमें दिखा और रेस्ट ऑफ जब और रेस्ट ऑफ जो एरिया था वो रेड कलर का था, ब्लैक कलर का था क्योंकि वो आग जला करके बर्तन को उल्टा रखा गया था। ठीक है, इस वजह से, हाँ हाँ इस वजह से जो है ये ब्लैक कलर इनसाइड और रेड कलर जो है आउटसाइड या बाकी एरिया में रेड कलर था। ये जो BRW कल्चर था ये OCP यानी ऑक्रे कलर्ड पॉटरी और PGW painted grey ware, ये दोनों के बीच में एग्जिस्ट कर रहा था। OCP culture और PGW culture, OCP यानी ऑक्रे कलर्ड पॉटरी का कल्चर था, PGW यानी कि पेंटेड ग्रे वेयर का कल्चर था, उसके बीच में ये कल्चर था BRW, ये ग्रो कर रहा था। तो कुछ हिस्सा इसका, कुछ हिस्सा इसका इसमें तो दिखेगा ही, क्योंकि ये क्योंकि OCP से लेकर के ये PGW की तरफ जा रहा है।
पॉटरी कैसी थी, क्योंकि पॉटरी ट्रेडिशन था तो देख ही लेते हैं। फाइन फैब्रिक का था, हाई क्वालिटी का क्ले यूज किया गया था। फास्ट व्हील, वो जो होता है चाक जिस पे इसे घुमा घुमा के बनाया जाता है, वो इस उस पर ये यूज किया जा, उस पर बनाया गया पॉटरी था। Majority of the pottery has no painting. Pottery बहुत सारा ज़्यादा ज़्यादातर पॉटरी पे पेंटिंग नहीं था, लेकिन कुछ पॉटरी पे हमें वाइट पेंटिंग देखने को मिलता है। <clears throat> ठीक है, आगे हम लोग फोटो देखेंगे। Both side of the pottery हमें कभी-कभी कहीं-कहीं पेंटिंग दिख जाता है। तो this ware shows regional variation, यानी कि रीजनल वेरिएशन कैसे दिखाया, यहाँ के पॉटरी में कोई पेंटिंग नहीं है और यहाँ के पॉटरी में जो है पेंटिंग बना हुआ है। ये रीजनल वेरिएशन को दिखाता है, क्योंकि ये पूरे भारत में, पूरे के पूरे भारतवर्ष में ये बना हुआ था। अब पूरे के पूरे के पूरे भारतवर्ष में बना रहेगा तो फिर ये क्या होगा, अच्छा ग्रो करेगा। अब हम लोग बात करते हैं, हम्म, ये ब्लैक एंड रेड वेयर यहाँ है। चलिए, black and red ware pottery के बाद हम लोग को, अब हम लोग मेगालिथिक कल्चर को देख लेते हैं कि मेगालिथिक कल्चर क्या था। मेगालिथिक कल्चर क्या था, ये देखिए, बड़े बड़े पत्थर, मेगालिथिक, मेगा मतलब बड़ा, लिथिक, लिथिक मतलब स्टोन, बड़ा बड़ा स्टोन वाला कल्चर मेगालिथिक कल्चर। चलिए, इतना तो हम जान गए कि बड़े बड़े स्टोन इस कल्चर में थे, और वो कहाँ थे, तो बारियल साइट में थे। बड़े पत्थर घर पे नहीं मिले हैं, जहाँ लोगों को दफनाया जाता था वहाँ पे बड़े बड़े पत्थर से उस एरिया को सजाया जाता था। जैसे आज लोग, आजकल लोग बनाते हैं ना अपने, मतलब जिनका फेवरेट किन्हीं का डेथ हो गया तो वो वहाँ पे स्मारक बना देते हैं। तो ये स्मारक था, ये क्या था, ये स्मारक था जो कि बड़े-बड़े पत्थर का बना हुआ था। तो क्योंकि अब ये बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल रहा है तो ये कल्चर हो गया। <clears throat> कर्नल टेलर की, कर्नल टेलर जो थे वो पहले पर्सन थे जिन्होंने मेगालिथ कल्चर को ढूंढा। कहाँ से ढूंढा? सोरापुर द्वाब कर्नाटका से ढूंढा। कब ढूंढा? अठारह सौ बावन से लेकर बासठ में ढूंढा, और मेगालिथ के बारे में फिर उन्होंने पहली बार लिखा। उसके बाद सर मॉर्टिमर व्हीलर आते हैं। ये सब, ये सब का, इन लोगों का नाम याद रखें कि, आ, कर्नल <laughs> टेलर हो गए, मॉर्टिमर व्हीलर आ गए, ये लोगों ने क्या-क्या इंपॉर्टेंट काम किया वो आप लोग जरूर याद रखें, ठीक है। एग्जाम में अगर आप लिखते हैं तो अच्छा मार्क्स आपको वहाँ आएगा। फिर व्हीलर जी आते हैं, इन्होंने भी इम्पोर्टेंस ऑफ मेगालिथ हम लोगों को बता, बताया कि क्या था, वो कल्चर कैसा था, वो जहाँ पे ये सब चीज़ हो रही थी वहाँ की सोसाइटी कैसी थी, ये सब चीज़ फिर था। मेगालिथ कल्चर का डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ था? विंध्या में था, उत्तर प्रदेश में, इस एरिया में था। Vidisha region of Maharashtra, Vidisha region Maharashtra में था।
<coughs> ठीक है, ये सारे जगह पे हमें मेगालिथिक कल्चर देखने को मिल जाता है। Megaliths in this region are associated with iron. और मेगालिथ जहाँ जहाँ भी मिला वहाँ वहाँ हमने देखा कि आयरन टूल्स ढेर सारे मिले हैं। जहाँ जहाँ ये पत्थर के स्मारक दिखे वहाँ वहाँ आयरन का टूल्स का भी हमें एविडेंस दिखा। Megalith are also found in north eastern India, इस एरिया में भी मिल जाता है, ठीक है। यहाँ, यहाँ झारखंड में मिल जाता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के बस्तर वाले एरिया में मिल जाता है। तो ये सारे जगह पे मेगालिथ हमें देखने को मिला, ठीक है। ये देख सकते हैं सिंहभूम में जो मिला था, सिंहभूम रीजन में जो मेगालिथ कल्चर मिला था, here they represent a separate culture and are not associated with iron. तो सिंहभूम कल्चर वाला जो रीजन है, सिंहभूम कहाँ है? तो सिंहभूम आपको झारखंड में पड़ जाता है। यानी कि अभी तो हम लोगों ने पढ़ा था कि जहाँ जहाँ मेगालिथ दिखा वहाँ वहाँ आयरन टूल्स दिखा। एक एक्सेप्शन है कि सिंहभूम में जो मेगालिथ वाला एरिया दिखा वहाँ पे आयरन का कोई एविडेंस अभी तक तो नहीं मिला है। चलिए अब हम लोग मेगालिथ के कुछ टाइप्स देख लेते हैं कि किस किस तरीके के बैरियल्स थे, किस किस तरीके के स्मारक थे। मैं आसान भाषा में आप लोगों से कह देता हूँ। तो कुल सात तरीके के थे। एक मेनहीर टाइप का कहते हैं, ये एक बड़ा सा स्टोन को बैरियल के ऊपर रख दिया गया, इसको क्या, इसको मेनहीर बोले। An upright stone standing alone और इन अलाइंड विद अदर्स, है ना, या तो अकेला रखा रहेगा या नहीं तो एक दो ठो के साथ ऐसे नीचे में, यहाँ पे नीचे में स्टोन रख दिया जाएगा और उसके साथ इसको बड़े से पत्थर को रख दिया जाएगा। यानी कि एक पिल्लर अगर बनाना हुआ तो ये पिल्लर बनाया जा रहा था, ये आप ध्यान रखेंगे। वन डेढ़ मीटर से ढाई मीटर, ये सब पढ़ लीजिएगा। दूसरा टाइप डोलमेन का है। डोलमेन कैसा होता था? टेबल टाइप का होता था। एक पत्थर यहाँ, एक पत्थर यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, और उसके ऊपर एक लंबा सा पत्थर रख दिया जाता था। ये सब इसको डोलमेन कहते थे। अभी मैं फिर से कह देता हूँ, ये जो मेगालिथ था ये क्या था? ये स्मारक था उस वक्त का, जहाँ पे लोग को दफनाया जाता था, उस जगह पे ये बनाया जाता था, ठीक है, जो कि पत्थर का था। मेगा मतलब बड़ा, लिथिक मतलब पत्थर, बड़े बड़े पत्थरों का बनाया जाता था, तो मेगालिथ हो गया। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में मिला है तो इसके नाम पे भी एक कल्चर रख दिया गया, मेगालिथिक कल्चर, ठीक है। कल्चर जैसे आ गया तो इस एरिया का सोसाइटी बताया जाएगा, इकोनॉमी बताया जाएगा, ये सब चीज़, आर्ट एंड आर्किटेक्चर बताया जाएगा, पॉटरी ट्रेडिशन जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ये सब चीज़ हम पढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं तो पीछे का भूलना नहीं है, ठीक है। डॉलमेन जो है ये टेबल ऑफ स्टोन था, ये तो आप समझ ही गए होंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तीसरा टाइप, टोटल सेवन टाइप के हैं, ये तीसरा टाइप है अम्ब्रेला स्टोन वाला, जिसको कि टोपिकल बोलते थे। क्या बोलते थे इसको? टोपिकल। मतलब यहाँ पे इस तरीके से स्टोन रख दिया गया और इसके ऊपर एक बड़ा सा गोल छाता ऐसा स्टोन रख दिया गया, तो इसको टोपिकल बोलते थे। ये भी एक मेगालिथ का टाइप था। एक मेगालिथ का टाइप ऐसे था, जमीन पे इस तरीके से पत्थर पड़ा है, इसको हुड स्टोन बोलते हैं, ठीक है।
एक इस तरीके का स्ट्रक्चर आपको दिख जाएगा, ये कैरन सर्कल है। ये क्या है? ये कैरन सर्कल है, ठीक। ये कैरन सर्कल भी मेगालिथ का एक टाइप है। चलिए, तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने अलग-अलग इमेज को यहाँ डाला है ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि बुक में सिर्फ नाम लिखा हुआ है, नाम से आप लोगों को सही से पता नहीं चलेगा। तो मैंने सोचा क्यों ना एक पीपीटी बनाऊँ और उसमें अच्छे तरीके से मैं आप लोगों को इमेज शेयर करूँ। तो अगर आपको पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करिए। देख रहे हैं सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा, जबकि मैं इस पर ये पहला यूट्यूब चैनल है IGNOU के मटेरियल को प्रोवाइड करने वाला, और कहीं ना कहीं अगर आपको बेस्ट क्वालिटी का लेक्चर मिलेगा तो वो यहीं मिलेगा। तो इसे आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि ये ग्रो करे चैनल, ठीक है। चलिए, एक है rock cut cave. Rock cut cave कुछ ऐसा था जहां बैरियल हुआ या, या, या नहीं तो रॉक को कट कर दिया गया और वहां पे बैरियल को, बैरियल प्रैक्टिस को संपन्न किया गया। एक है सार्कोफैगी नाम का मेगालिथ। ये इस तरीके का टॉय जैसा स्ट्रक्चर होता था जो कि स्टोन का होता था, और इसमें अगर कोई बच्चा का डेथ होता था तो वो उसको इसी में दफनाया जाता था, ठीक है। चलिए, मेगालिथिक मेगालिथ के कुछ टाइप्स थे सेवन, वो हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग क्रोनोलॉजी को देखते हैं कि कहाँ से उद्भव हुआ, कहाँ जाके अंत होता है मेगालिथ कल्चर। साउथ इंडिया में सबसे पहले इसको हम लोग देखते हैं मेगालिथ कल्चर को। व्हीलर साहब ने बताया था, हम लोगों ने पहले देखा और उसके बाद उन्होंने मेगालिथ के बारे में हम लोगों को बताया। साउथ इंडियन मेगालिथ रिप्रेजेंट करता है बारियल मॉन्यूमेंट को। ये बारियल मॉन्यूमेंट था जहाँ लोगों को दफनाया दफनाया जाता था, वहाँ पे ये बनाया जाता था। तो मतलब ये एक तरीके का क्या था, आजकल के लैंग्वेज में हम लोग कहें तो स्मारक था। तो मेगालिथ, साउथ इंडिया के मेगालिथ कल्चर में हम लोग बैरियल मॉन्यूमेंट देखते हैं, पॉटरी देखते हैं, आयरन टूल्स देखते हैं, कॉइन देखते हैं, जो कि यहाँ हमें फ्रिक्वेंटली देखने को मिल जाता है। बारियल प्रैक्टिसेज जो हैं वो संगम लिटरेचर में भी इसका जिक्र किया गया है। साउथ इंडियन मेगालिथ कल्चर जो है वो विदर्भ के मेगालिथ कल्चर से पहले आया था, वो भी यहाँ हमें देखने को मिलता है। इतना नहीं जानना है, जो इम्पोर्टेंट रहेगा मैं आपको बता दूंगा। मेगालिथ कल्चर में और क्या जानना है, रिलेशनशिप विद आयरन। मेगालिथ में हम लोगों ने पढ़ा कि जहाँ जहाँ मेगालिथ मिला वहाँ वहाँ आयरन मिला, जहाँ जहाँ मेगालिथ मिला वहाँ वहाँ आयरन मिला, वो हम लोग जान रहे हैं। तो क्या था जानते हैं। 33 टाइप्स ऑफ आयरन टूल्स हमें मिले हैं मेगालिथ बारियल से। जहाँ जहाँ मेगालिथ बारियल हुआ वहाँ पे जो हमें आयरन के टूल्स मिले, जो हो सकता है जिसको दफनाया जाता होगा उसके साथ ही आयरन टूल्स को भी दफनाया जाता होगा, तो उस जगह से हमें 33 तरह के आयरन टूल्स मिले हैं।
जिसमें आपको होज, सिकल्स, एक्सेस ये सब मिल गए हैं। तो होज, सिकल, एक्से, एक्सेस ये सब का काम एग्रीकल्चर में होता था। डिश, ट्राइपॉड, स्टैंड ये सब का काम डोमेस्टिक यूज में होता था। चिसल एंड नेल ये सब का आर्टिसनल एक्टिविटी में होता था। Sword, dagger, spears and arrowhead ये सब जो है हंटिंग में होता था। तो ये इस अलग अलग तरीके में तैंतीस जो टूल्स हैं वो हमें आयरन के मिले हैं मेगालिथ कल्चर से। वो ध्यान में रखेंगे अभी जो डाटा हम लोगों ने देखा। बस ये ध्यान में रखना है कि thirty three types of iron tools जो है हमें मेगालिथ मेगालिथ बैरियल्स में देखने को मिला है। नागपुर में एक जगह है महूर झाड़ी। महूर झाड़ी में हमें हेड ऑर्नामेंट मिला है। किसका? घोड़ा का, हॉर्स का हेड ऑर्नामेंट हमें देखने को मिला है। इंपॉर्टेंट एविडेंस है। नयकुंड जो कि विदर्भ में है, वहां हमें आयरन स्मेल्टिंग फर्नेंस देखने को मिला है। तो नागपुर के <clears throat> महूर झाड़ी में हमें घोड़ा का जो ऑर्नामेंट है वो मिला, जो सर में पहनाया जाता है। और विदर्भ में हमें एक पूरे के पूरे फर्नेस मिल गया जहाँ पे आयरन स्मेल्ट किया जाता था। ठीक है, मेगालिथ में लाइफ कैसा था उसे हम लोग जानते हैं। एक सेकेंड, चलिए। Megaliths are usually found near source of water. Megalith वहीं मिला जहां पानी था, पत्थर था, आयरन था, गोल्ड था और अदर मेटल था। तो हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पे लोग आकर के बस रहे थे, वहाँ पे लोग आकर के बस रहे थे, तो वहाँ एक कल्चर बन चुका था और उसी के आसपास बैरियल साइट था जो कि मेगालिथिक बैरियल था। ठीक है, कहाँ बसेगा लोग, आप ही सोचिए, जहाँ पानी हो वहीं पे वो एग्रीकल्चर पर कर पाएगा, जहाँ आयरन ओर मिले वहाँ पे आयरन स्मेल्टिंग कर पाएगा। तो जहाँ जिसकी भरपूर मात्रा होती है लोग वहीं बसते हैं। ठीक है, प्राइमरीली एक रूरल कल्चर था जो कि सेटल्ड कम्युनिटी था। रूरल कल्चर तो था ही, लेकिन ये कम्युनिटी क्या था, सेटल्ड कम्युनिटी था। राइस का एविडेंस, बार्ले का एविडेंस, ग्राम का एविडेंस हमें यहाँ से देखने को मिल जाता है। कहाँ से? जहाँ जहाँ ये सब बारियल प्रैक्टिसेस हुए थे वहाँ से हमें देखने को मिल जाता है। Major domesticated animals were cow, buffalo, horse, sheep, goat, ये सब हमें मिल जाता है। From megalithic burial a number of artefacts such as iron tools, iron के औजार मिल जाते हैं, ब्लैक एंड रेड वेयर के बर्तन मिल जाते हैं, बीड्स मिल जाते हैं, सेमी प्रीशियस स्टोन्स मिल जाते हैं, शेल मिल जाते हैं, पैडी का हस्क मिल जाता है, धान का जो छिलका होता है, ऑर्नामेंट मिल जाता है। मतलब हम कह सकते हैं कि कहीं मतलब ये सब मेगालिथ बैरियल में मिलता है, मतलब जहाँ पे लोगों को दफनाया गया था तो उनका फेवरेट फेवरेट सामान जो है उनके साथ ही दफनाया जाता था। तो उसी में से हमें ये सारे एविडेंस देखने को मिले हैं। किसी के साथ बर्तन दफनाया गया, किसी के साथ आयरन टूल्स दफनाया गया, किसी के साथ महंगे महंगे स्टोन वाले नेकलेस दफनाया गया। तो ये सब एविडेंस फिर हमें वहीं से देखने को मिलता है। कहीं कहीं हमें देखा गया, कहीं कहीं जहाँ पे <clears throat> सब को दफनाया गया वहाँ पे एक साथ दो दो लोगों को दफनाया गया। ये सब चीज़ हम हड़प्पा में भी पढ़े थे। हड़प्पा जब हम लोग पढ़ रहे थे, हम लोग वहाँ भी पढ़े थे कि दो दो आदमी को एक एक जगह दफनाया जाता था। वो चीज़ हमें मेगालिथिक कल्चर में भी देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ भी लोग आशा करते थे किसका, कि नेक्स्ट जनरेशन में फिर से जन्म होगा, मतलब पुनर्जन्म को मानते थे ये लोग। किसको मानते थे? पुनर्जन्म को मानते थे। पेंटेड ग्रे वेयर कल्चर को अब हम लोग पढ़ते हैं। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा? BRW हम लोगों ने पढ़ लिया, ब्लैक एंड रेड वेयर। उसके बाद हम लोगों ने मेगालिथ कल्चर पढ़ा। अब हम लोग पेंटेड ग्रे वेयर पढ़ते हैं, ठीक है। पीछे का सीक्वेंस खोना नहीं है, क्या पढ़ रहे हैं वो याद रखना है। पेंटेड ग्रे वेयर <clears throat> बर्तन था, पॉटरी था, और ये नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा मिलता है। IronAge का भी, IronAge का ही ये कल्चर था। नॉर्थ एरिया, नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा मिलता है। नॉर्थ इंडिया में घग्गर हकरा रीजन में इसके एविडेंस मिले हैं, लेकिन घग्गर हकरा, हकरा रीजन में जो पेंटेड ग्रे वेयर के एविडेंस मिले हैं वहाँ पर हमें आयरन नहीं मिला है, आयरन कल्चर नहीं मिला। यानी कि, यानी कि ये कि वहाँ चालकोलिथिक कल्चर में ये पनप रहा होगा, आयरन नहीं मिला तो चालकोलिथिक कल्चर में पनप रहा, पनप रहा होगा। चालकोलिथिक कल्चर भी तो पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट में फैला हुआ था, पैरेलल चल रहा है चालकोलिथिक के साथ साथ। कुछ कुछ हिस्टोरियन बोलते हैं कि चालकोलिथिक के साथ साथ IronAge जो है वो पनपना शुरू हुआ था, तो वही चीज़ यहाँ पे है। तो घग्गर हकरा रीजन कहाँ है मैं आपको अगर बताऊं, जैसे मानिए मैं एक इंडिया का मैप बनाता हूँ, ठीक है। ये इंडिया का मानिए मैप है, तो यहाँ जो आप रीजन देख रहे हैं ये, ये घग्गर हकरा वाला रीजन है। ये हरियाणा वाला एरिया जो है ये घग्गर हकरा वाला रीजन है, ठीक है। ये क्या इसका रीजन है? घग्गर हकरा वाला रीजन है। तो इस जगह भी हमें पेंटेड ग्रे वेयर मिला, लेकिन यहाँ पे आयरन का सबूत नहीं मिला, यहाँ बस पेंटेड ग्रे वेयर ही हम लोगों को मिला। गंगा यमुना दोआब वाला जो एरिया है, गंगा यमुना दोआब वाला रीजन, यहाँ भी हमें पेंटेड ग्रे वेयर मिला। गंगा यमुना दोआब रीजन कहाँ है? यहाँ गंगा यमुना दोआब वाला रीजन है, यहाँ हमें पेंटेड ग्रे वेयर मिला PGW कल्चर, लेकिन यहाँ आयरन था। तो दो जगह मिला, एक घग्गर हकरा जहाँ आयरन नहीं था, एक एक गंगा यमुना दोआब जहाँ पे आयरन था।
तो आप देख सकते हैं कि आयरन अभी उभर रहा था, धीरे धीरे ये हर जगह नहीं पहुंचा था। तो ये हमें पीजीडब्ल्यू कल्चर से पता चल जाता है। कल्चर को जरूर याद रखेंगे, पीजीडब्ल्यू कल्चर में क्या-क्या था याद रखना है, BRW कल्चर में क्या-क्या था याद रखना है, ठीक है। This pottery was first discovered in Ahichchhatra. Ahichchhatra में ये सबसे पहले ढूंढा गया। अहिछत्र कहाँ? बरेली डिस्ट्रिक्ट यूपी में मिल जाता है। 1940 में ढूंढा गया। क्या? पीजीडब्ल्यू, ठीक है। PGW is mainly confined to UP, northern Rajasthan and east north east India, ठीक है। ये सारे एरिया में पीजीडब्ल्यू कल्चर हमें देखने को मिलता है, अभी हमने मैप में देखा भी। The concentration of PGW site is more prominent in upper Ganga valley. हर जगह तो मिला, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट कहाँ था? तो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट ये गंगा वैली में था। अब आप कंफ्यूज कर रहे हैं ये अपर गंगा वैली क्या है। देखिए मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा, इमेज कहीं ना कहीं मैंने डाला है, चलिए आगे देखेंगे। खैर यहाँ आप देख लें अपर गंगा वैली क्या होगा। तो ये जो एरिया है, ये जहाँ पे ये शैडो किया हुआ है, ये सब अपर गंगा वैली का रीजन है। ये किसका रीजन है? ये अपर गंगा वैली का रीजन है। फिर आ जाएगा लोअर मिडिल गंगा वैली, फिर आ जाएगा इसके बाद लोअर गंगा वैली। तो आगे हम लोग मैप में इसे देखने वाले हैं, ठीक। तो जैसे ही बात आएगी पेंटेड ग्रे वेयर का ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन क्या था, तो ये अपर गंगा वैली में था। ये कहाँ था? ये अपर गंगा वैली में था। The extent of this pottery tradition can be traced in Manda. इसका चौहद्दी अगर हम देखें, चौहद्दी अगर देखें पीजीडब्ल्यू कल्चर की, तो चौहद्दी कुछ इस तरीके से मिलेगा। मांडा में मिलेगा आपको, नॉर्थ में मांडा में, उज्जैन साउथ में, ईस्ट में आपको नेपाल वाला एरिया मिल जाएगा और वेस्ट में आपको पाकिस्तान वाला एरिया मिल जाएगा। तो ये पूरे एरिया में, ये पूरे एरिया में जो है आपको पेंटेड ग्रे वेयर यानी कि पीजीडब्ल्यू कल्चर पनप रहा था, ठीक है। आपको चौहद्दी इसका पता चल गया। <clears throat> जोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन का कुछ इंपॉर्टेंट साइट का नाम आप लोग याद रखेंगे। The major archaeological site of this culture was Ahichchhatra, Hastinapur, Kaushambi, Shravasti, Srirangapura, Mathura और उत्तर प्रदेश, ये सब उत्तर प्रदेश में मिल जाएगा। बिहार के वैशाली में, जम्मू कश्मीर के मांडा में, मध्य प्रदेश के उज्जैन में, अभी हमने कहा था मांडा नॉर्दर्न मोस्ट था, उज्जैन जो है साउदर्न मोस्ट है। पंजाब के रोपड़ में, राजस्थान के नोह में और हरियाणा के भगवानपुरा में, ये सब एरिया आपको यहाँ शेडेड किया हुआ है। इस एरिया में PGW painted grey grey ware culture अच्छे से पनपा था।
पेंटेड ग्रे वेयर में पॉटरी कैसे थी हम लोग वो देखें तो ये फास्ट व्हील पे बना हुआ था, कोर इसके बहुत पतला और मजबूत था, स्मूथ फिनिश था। देखिए साइन बहुत ज़्यादा था, इतने साल होने के बाद, सालों क्या सालों बीत गए और ये इसका साइन नहीं गया, ठीक है। अच्छे तरीके से फायर्ड पॉटरी था, मतलब आग में पकाया हुआ पॉटरी था, मजबूत था, ठीक है। फ्यू रीजनल वेरिएशन हमें देखने को मिलता है। वेरिएशन में हमने देखा था कि कहीं कहीं क्या है पेंटिंग किया हुआ है, कहीं कहीं पेंटिंग किया हुआ नहीं है पॉटरी पे। और भी स्ट्रक्चर होंगे, कहीं पे सिकुड़ा होगा, कहीं पे फैला हुआ, हुआ होगा। तो अभी भी आप देख सकते हैं अलग अलग जगह अलग अलग पॉटरी में डिजाइन होता है, तो वो डिजाइन ये रहा होगा जिसको रीजनल रीजनल वेरिएशन कहते हैं। Probably meant to be used by the wealthy section section. तो पॉटरी जो है वो अमीर लोग यूज कर रहे होंगे, क्योंकि अनाज तो उसी के पास होगा, तो अनाज रखने के लिए क्या चाहिए, पॉटरी चाहिए। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो है ये अमीर लोग इसको यूज करते होंगे, ठीक है। PGW forms a small percentage of total pottery assemblage. PGW जो है वो स्मॉल परसेंटेज का था, इसलिए इसे अमीर अमीर लोग रखता था, लेकिन पूरे भारत में BRW पूरे भारत में फैला हुआ था, PGW पूरे भारत में फैला हुआ नहीं था, ये बहुत कम जगह पे फैला हुआ था। कहाँ फैला हुआ था? तो अपर गंगा प्लेन में फैला हुआ था। ये सब चीज़ याद रखेंगे। अब हम लोग PGW में पॉटरी टाइप्स को और देख लें। PGW carries various geometric design, इस पे ढेर सारे आते हैं, देखने को मिलते हैं। क्रिस क्रॉस स्ट्रक्चर मिलता है, सर्कल मिलता है, डॉट मिलता है, सिग्मा का स्ट्रक्चर मिलता है, सेमी सर्कल स्ट्रक्चर मिलता है। देख सकते हैं ये पॉटरी है, कहीं पे सर्कल है, कहीं पे आपको लाइन किया हुआ है, कहीं पे आपको सिग्मा का साइन मिल जाएगा, इसी में कहीं आपको सेमी सर्कल मिल जाएगा। तो ढेर सारे पेंटिंग जो हैं ये पॉटरी पे हमें देखने को मिलता है। स्वास्तिक अगर पूछे कौन से पॉटरी पे मिला तो PGW पे स्वास्तिक मिला। कौन सा पॉटरी पूरे भारतवर्ष में मिलता है? BRW। कौन सा पॉटरी कम एरिया में मिलता है अपर गंगा प्लेन में? PGW। ये सब चीज़ को भूलना नहीं है। More than 50 decorative pattern have been initiated, मतलब PGW पे ऐसे 50 स्ट्रक्चर डेकोरेशन हमें 50 तरीके के अलग अलग डेकोरेशन हमें देखने को मिलता है। Some have decoration on inner side, किसी के अंदर डेकोरेशन था, किसी के बाहर डेकोरेशन था। और ये जो पॉटरी है वो फायरिंग, मतलब कि आग में इसे पकाने से पहले ही इस पे डिजाइन बना दिया जाता था ताकि ये आग में पक के और मजबूत हो जाए, और आज तक ये डिजाइन देखिए आपको मिल जाएगा।
Earliest date of this pottery are reported at Atranji Khera. Atranji Khera वो जगह है जहाँ पीजीडब्ल्यू का पहला एविडेंस हमें देखने को मिलता है और नो हमें, ठीक है। मिडिल गंगा वैली में this pottery is found in a late context. अभी हमने कहा कि अपर गंगा वैली में ये सबसे ज़्यादा मिला, मिडिल गंगा वैली में ये बाद में हमें देखने को मिलता है। Well developed rural, rural culture था, मतलब अभी भी अर्बनाइजेशन नहीं आया, अभी भी जो है ये ग्रामीण पृष्ठभूमि वाली कल्चर ही थी। सरप्लस प्रोडक्शन होता था, इसलिए तो पॉटरी आई जिसमें हम अनाज को रख सकें, ठीक है। कई बार मैंने ये आपसे कहा। Discovery of round and square storage bin, कोई स्टोरेज बिन राउंड थे, कोई स्टोरेज बिन जो है वो स्क्वायर, स्क्वायर शेप में थे। अलग-अलग तरीके के जो है बिन हमें देखने को मिले। अभी मैं आपको यहाँ समझा देता हूँ अपर गंगा रीजन क्या है। अभी हम लोगों ने देखा कि अपर गंगा, ये जो आप देख रहे हैं ये एरिया, ये, ये अपर गंगा रीजन है। उसके बाद ये जो आप एरिया देख रहे हैं ये आपको मिडल गंगा रीजन है, जिसमें आपका यूपी और बिहार आ जाएगा, यहाँ आपको वेस्टर्न यूपी आ जाएगा, और ये जो एरिया है ये लोअर गंगा एरिया है। तो जब पीजीडब्ल्यू हम पढ़े तो इस एरिया में बहुत ज़्यादा साइट हमें देखने को मिला, इसलिए अपर गंगा वैली में पीजीडब्ल्यू ज़्यादा था, मिडिल गंगा वैली में लेट से आया, बस यही चीज़ था। तो इसलिए मैंने इस मैप को यहाँ रखा। <clears throat> पेंटेड ग्रे वेयर कल्चर का क्रोनोलॉजी अब हम लोग देख लेते हैं। Wheat does not appear to be popular food grain. PGW में गेहूं जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं मिला। क्यों नहीं मिला आप सोचिए। आप देखिए कि अपर गंगा एरिया कौन सा है, तो अपर गंगा एरिया जो है आपको ये मिल जाएगा। यहाँ पे वैसे भी अभी पंजाब हरियाणा का कुछ एरिया यहाँ देखने को मिलता है, जहाँ पे ऐसे, अम, आ, नहीं नहीं ऐसे नहीं, इसको ऐसे समझिए। अपर गंगा एरिया है, अपर गंगा एरिया में रिवर्स यानी पानी का जो है कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो वीट का कल्टीवेशन यहाँ कम हुआ और राइस जो है यहाँ पे हो रही थी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि वीट कल्टीवेशन पीजीडब्ल्यू में हमें देखने को नहीं मिला। गाय और घोड़ा का डोमेस्टिकेशन चल रहा था, घोड़ा का हड्डी का एविडेंस हमें हस्तिनापुर से मिला है, ये सब फैक्ट है, याद रखिएगा। बैकेट ब्रिक्स हमें देखने को मिला, देखिए यहाँ हमें पका हुआ ईंट भी मिला है, वो भी कहाँ से, भगवानपुरा से। तो भगवानपुरा से पका हुआ ईंट हमें, हमें देखने को मिला है। सेमी प्रेशियस स्टोन्स हमें मिले हैं, सेमी प्रेशियस स्टोन्स के बीड ऑर्नामेंट जो सब थे वो सब सेमी प्रेशियस स्टोन के मिले हैं। सेमी प्रेशियस, प्रेशियस स्टोन क्या क्या होता है, लापिस लजौली, जास्पर, एजेट, है ना, ये सब चीज़ें। Carnelian. No evidence of coin, सिक्का नहीं मिला। सिक्का नहीं मिला तो किससे खेत, किससे व्यापार होता होगा, बार्टर एक्सचेंज से व्यापार होता होगा, तो बार्टर एक्सचेंज हमें यहाँ देखने को मिल जाता है।
अब हम बात करते हैं नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर के बारे में। BRW कंप्लीट हो गया, अब हम लोग नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर के बारे में बात करते हैं। कितना चमक रहा है देखिए, क्योंकि ये सबसे बाद में आया, सबसे बाद आया तो बहुत ही ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी की यूज हुई होगी, तो ये और अच्छा हुआ होगा। 700 बीसी से 100 बीसी तक ही आया था, आगे और भी इसको पढ़ने का मौका मिल सकता है। जब ये आया था उस वक्त स्टेट का फॉर्मेशन हो चुका था, अर्बन, अर्बनाइजेशन का शुरुआत हो चुका था गंगा वैली रीजन में, ठीक है। पूरा पका हुआ पॉटरी था, व्हील पे बना हुआ था, डीलक्स पॉटरी था, एकदम चमकने वाला रईस वाला पॉटरी, ठीक है, देख के ही लग रहा है। तो ये सब चीज़ इसलिए मैंने यहाँ आपके पास अलग अलग फ़ोटो को आप लोगों के सामने रखा। शाइनिंग सरफेस था इस पॉटरी का, बहुत ही चमकीला सरफेस इस पॉटरी का था, आप देख सकते हैं। इतने दिनों के बाद मिलने के बाद भी ये कितना चमक रहा है। 1904 में नॉ अच्छा NBPW का फुल फॉर्म पता है ना, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। 1904 में पहली बार एक्सकावेट किया गया। कहाँ से? तो वाराणसी से इसे एक्सकावेट किया गया। नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा मिलता है, इसलिए इसको नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर कहते हैं। सेवरल कलर्स का मिलता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ब्लैक कलर है, लेकिन ब्लैक कलर बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग था, बहुत ज़्यादा कलर ब्लैक में मिला, तो इसलिए इसको हम लोग ब्लैक पॉलिश्ड वेयर कह दिए। अन्यथा ये अलग अलग कलर में भी था, जैसे कि silver colour, golden colour, orange colour, chocolate colour, pink colour, हर एक कलर में ये पॉटरी हमें मिल रहा था। शाइनिंग लेयर था इसमें, फायर्ड इन कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर, बहुत ही <clears throat> मॉडरेट तरीके से इसे बनाया गया था, बहुत ही साइंटिफिक तरीके से बनाया गया था। ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है और बहुत कम भी नहीं पकाना, इतना पकाना है कि ये स्ट्रॉन्ग हो, इसमें साइन आए। क्लोज्ड फायरिंग पीट में ये यूज किया जा रहा था, यानी कि बंद फर्नेंस में, जो कि बंद होता था उसके अंदर इसको डाल दिया जाता था और उसमें पकाया जाता था। तो ग्रेट टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन दिखाता है कि बंद फर्नेंस में हम इसको पकाते थे। ब्लैक ग्लॉज कलर जो है, अलग अलग डिबेट चलता है कि ब्लैक कलर क्यों था, उसमें हम लोगों को नहीं जाना है, ठीक है। पढ़ना हो तो आप इसमें पढ़ लीजिएगा। मैं पीडीएफ अपने Telegram चैनल पे अपलो-, अपलोड कर दूंगा। नया नया चैनल है, पुराना चैनल मेरा डिलीट हो चुका किसी वजह से, तो नया चैनल है। आप लोग अगर, अ, KZ Lyceum लिखेंगे तो चैनल आ जाएगा, या लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप चैनल को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। NBPW culture is related with the era of extensive use of iron. मतलब जब तक ये टेक्नोलॉजी आई, आयरन बहुत ज़्यादा छा चुका था, सेकेंड अर्बनाइजेशन आ चुका था, जो हम आगे और पढ़ेंगे। Earliest punch marked coin Maurya, Chandragupta Maurya का समय आ चुका था। अर्लीएस्ट पंच मार्क्ड कॉइन हमें देखने को मिल जाता है इसी फेज में, ठीक है।
Existence of extensive trade activity हमें देखने को मिलता है। मोड ऑफ सबसिस्टेंस और एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री, खेती और एनिमल को डोमेस्टिकेट करना, ये सब चीज़ हमें देखने को मिल रहा था। This culture, this culture period can be marked as foundation period of Indian culture. Indian culture का फाउंडेशन पीरियड इसको माना जाता है। When people adapted a comparatively new technology for their societal need, जब लोग नए नए टेक्नोलॉजी का यूज़ करने लगे अपने नीड को पूरा करने के लिए। The people in this period was cultivating two crops in a year, एक साल में दो क्रॉप जो है लोग उपजा रहे थे। Net sneakers and metal fish hook were used for the fishing, ठीक है, नेट से भी फिशिंग किया जा रहा था और हुक से भी फिशिंग किया जा रहा था। Terracotta figurine of elephant, bull, deer, chariot and other toys were found, मतलब मिट्टी के जो है फिगर हमें देखने को मिले, हाथी के फिगर, बुल के फिगर, डियर के फिगर, कैरियट रानी रथ का फिगर और अदर टॉयज भी हमें मिले मिट्टी के। मिट्टी के फिगर में हमें मदर गॉडेस देवी माता की सा, सांप का मूर्ति, मिथिकल क्रीचर, कुछ ऐसे ऐसे क्रीचर जो उस वक्त लोग सोचते होंगे, वो सब चीज़ भी यहाँ देखने को मिला, ठीक है। अकॉर्डिंग टू महापरिनिब्बाण सूत्र जो कि दिग्ग, दिग्ग निकाय का है, उसके हिसाब से देखें तो चंपा, राजगीर, श्रावती, साकेत, कौशाम्बी और वाराणसी वाला जो एरिया था वो मेजर सिटी था आपको एनबीपीडब्ल्यू का। इस चीज़ को याद रख लीजिएगा कि कौन-कौन सा जगह, चंपा, राजगीर, श्रावती, साकेत, कौशाम्बी, वाराणसी, ये सब एरिया जो है एनबीपीडब्ल्यू का कोर एरिया था और ये हमें दिग्ग निकाय से पता चलता है। From all this site soakage pit and ring well, है ना, सॉकेज पिट मिल जाता है जहाँ पे कचरा वाला पानी रखा जाता था, रिंग वेल मिल जाता है, एकदम गोल गोल कुआँ मिल जा रहा है। ये सब चीज़ यहाँ देखने से हमें लगता है कि हाइजीन की व्यवस्था तो अच्छे तरीके से यहाँ की हुई थी। अब अर्बनाइजेशन में इन गंगा वैली हम लोग देख लेते हैं। बस एनबीपीडब्ल्यू खत्म तो गंगा वैली में अर्बनाइजेशन आएगा और आगे फिर हम लोग अर्बनाइजेशन के नेक्स्ट लेवल को नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो गॉर्डन वी चाइल्ड, इन्होंने द अर्बन रेवोल्यूशन नाम का एक बुक लिखा, जिसमें इन्होंने कहा कि टेन क्राइटेरिया होना चाहिए किसी को शहर बनने के लिए। वो टेन क्राइटेरिया क्या है? बिग साइज होना चाहिए सेटलमेंट का, क्राफ्ट स्पेशलाइजेशन होना चाहिए कि लोग जो है क्राफ्ट बेहतरीन तरीके से बना रहे हैं, सेंट्रलाइजेशन ऑफ सरप्लस होना चाहिए, जो हम उपजा रहे हैं उसका एक केंद्रीकृत तरीके से नियम, आ, उसको लागू किया जाए, मतलब सेंटर में, सेंटर से उसको हर जगह भेजा जाए इस तरीके से, उस पर एक रूल और रेगुलेशन हो। मॉन्यूमेंटल पब्लिक आर्किटेक्ट होना चाहिए, रूलिंग क्लास का होना ज़रूरी है जो कि डेवलप करेगा सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में। राइटिंग मिलना चाहिए, प्रेडिक्टिव एग्जैक्ट साइंस, ये सब चीज़ मिलना चाहिए। Conceptualised and sophisticated art style होनी चाहिए, आर्ट स्टाइल अच्छे होने चाहिए। Inter regional long distance trade, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड होना चाहिए। Social organisation beyond kinship, kinship के अलावा एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए। ये सब चीज़ जहाँ होगा वो सिटीज़ कहलाएगा। अब हम लोग अर्बनाइजेशन पढ़ रहे हैं, मतलब वहाँ ये सारी चीज़ें मिलेगा। तो अभी हम लोग बस अर्बनाइजेशन का कुछ थ्योरी देख लेते हैं। The above theory of Child is largely dependent on the concept of surplus emergence of iron production. Child के हिसाब से ये सारा चीज़ जो है आयरन प्रोडक्शन के, आयरन प्रोडक्शन के बाद हमें देखने को मिलता है, जिससे कि सिटी का निर्माण होगा। Surplus production ushered in the development of ruling class. Surplus production के आने से क्या हुआ, यहाँ आप देखें, अगर यहाँ आपको दिख रहा होगा, हम्म, चलिए कोई नहीं, तो सरप्लस प्रोडक्शन होगा तो एक रूलिंग क्लास आएगा, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ेगी, कल्टीवेशन बढ़ेगा तो पॉपुलेशन बढ़ेगा, तो भीड़ बढ़ेगी, लोग एक जगह रहेगा, तो फिर वहाँ पे राजा का होना ज़रूरी है जो उस पर शासन कर सके, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी की होना ज़रूरी है। तो वही सब चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है सिंपल भाषा में, ठीक है। फिर डी डी कोसाम्बी आए, उन्होंने एसोसिएट किया आयरन टेक्नोलॉजी को with the advent of urbanisation in the ancient India. D D Kosambi ने भी कहा कि आयरन टेक्नोलॉजी आने से जो है अर्बनाइजेशन भारत में आना शुरू हो चुका था, मतलब सब आयरन के ही आसपास था। आर एस शर्मा उन्नीस सौ चौहत्तर नाइनटीन सेवेंटी फोर में कहे कि सफिशियंट सरप्लस जो है आयरन के आने के बाद से आ, क्या हुआ, तो एक क्लास बेस्ड सोसाइटी बढ़ने लगा। तो ये तीन हिस्टोरियन का नाम याद रखेंगे, Gordon B Childe, D D Kosambi और आर एस शर्मा। इन्होंने अर्बनाइजेशन आयरन के आने के बाद आया, इसको लेकर के करेक्ट किया है, इस बात, इस एविडेंस को करेक्शन दिया है, ठीक है। ए घोष आए, इन्होंने भी सरप्लस कैन, ए घोष ने कहा कि सिर्फ सरप्लस आ जाने से एक स्टेट नहीं बन जाता, उसका एक्यूमुलेशन होना बहुत ज़रूरी है कि वो एक जगह इकट्ठा हो, एक रूल रेगुलेशन बने और फिर वहाँ से उसका व्यापार हो, फिर वहाँ लोग बसेंगे, एक मार्केट जनरेट होगा। तो एक एक्यूमुलेशन होना बहुत ज़रूरी है, तब जाके सिटी बनता है। बस वही चीज़ पहले भी कही गई है, ये किसी चीज़ का अपोज नहीं कर रहे। धावलीकर कहते हैं कि suggested that urbanisation means a large population, a strong agriculture base, well developed trade including skilled craftsman. मतलब हर कोई वही बात को घुमा फिरा के कह रहा है, तो ये बस ये दो तीन का याद रखिएगा, एग्जाम में लिखने में आपको मदद मिलेगी। गंगा वैली का जो अर्बनाइजेशन था वो सेकेंड अर्बनाइजेशन था।
याद रखेंगे सिक्स सेंचुरी बीसी में आया था। During this period settlement proliferated, settlement जो है वो बहुत बढ़ा चढ़ा के मतलब बहुत फला फूला। And a four tier hierarchy का जन्म हुआ। ब्राह्मण क्षत्रिय, क्षत्रिय ब्राह्मण वैश्य शूद्र जो भी था वो सब का जन्म इसी टाइम हुआ। This happen due to the rapid growth of population. Population बहुत बढ़ गया। पॉपुलेशन कब बढ़ता है? जब कहीं पे रिसोर्स अच्छे होते हैं, वहाँ खेती हुई, लोग इकट्ठा हुए तो पॉपुलेशन बढ़ गया। Agriculture provide strong base for the process, agriculture ही इसका बेस बना। Different kind of grain such as cereals, cereals, barley, pulse, wheat, ये सब हमें गंगा सेकेंड अर्बनाइजेशन में देखने को मिलता है। पीजीडब्ल्यू में वीट नहीं था, याद रखिएगा। Iron implements for agricultural purpose are found abundance from archaeological site. Iron implement आया जिससे एग्रीकल्चर बहुत फला फूला और फिर कोई साइट डेवलप किया। तो ये यूनिट टेन हम लोगों ने ख़त्म किया। एक बार में समझ आ रही है तो बहुत अच्छी है, हमने इसमें हंड्रेड परसेंट अपना दिया ताकि आप लोग इसे समझें और इस तरीके से समझें कि एग्जाम में लिख पाएँ। नहीं आ रहा है तो आप फिर इसे वीडियो को दोबारा देखिए, आपको ज़रूर ज़रूर समझ में आ रहा होगा। और क्या फीडबैक आप देना चाहते हैं मेरे लेक्चर को कमेंट में ज़रूर करके बताइए। चलिए धन्यवाद।